हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं Harish Sahu Abhipsa education for excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। हम जो है क्लास टेन science का पूरा चर्चा करने वाले हैं बच्चों, जिसमें से हम डिस्कस करेंगे आज, स्पेशली आज हम डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज और जितना भी आपके एक नंबर के क्वेश्चन है उन सब के बारे में। और आपको तो पता ही है कि हम जो है जो सीरीज लाए हैं उसमें हम शुरुआत कर रहे हैं कहाँ से, आपके जो एक नंबर मार्क्स है और दो नंबर मार्क्स है और जितने भी आपके दीर्घ उत्तरीय है, लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन है, उससे हमारा सीक्वेंस बढ़ेगा। और हम जो है चर्चा करेंगे किसके बारे में, पूरा आपके जितना एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस है और जितना आपके कैसे आप नंबर गेन करेंगे, कैसे आप नंबर प्राप्त करेंगे और boardexam कैसे अच्छे से आप दिलाएंगे, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो इसी कड़ी की शुरुआत आज हम कर रहे हैं बच्चों क्लास टेन science का आज इकाई नंबर एक, यूनिट नंबर फर्स्ट, जिसमें हम दो दो चैप्टर जानते हैं बच्चों। कौन सा इकाई फर्स्ट में हम पढ़ेंगे दो चैप्टर। पहला चैप्टर है किसके बारे में, अम्ल क्षार और लवण के बारे में, जो कि अध्याय नंबर दो है आपके cgboard के बुक में बच्चों। और दूसरा जो चैप्टर है वो है तत्वों के आवर्तिता, जो है आपके अध्याय नंबर चार। तो आज जो है हम इस चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे और इसी चैप्टर का सीक्वेंस आगे बढ़ाएंगे और सीक्वेंस बढ़ते बढ़ते हमें देखना है एक नंबर के मार्क्स कितने आते हैं इससे और दो नंबर के मार्क्स आते हैं, उस पर चर्चा करेंगे। तो आज स्पेशली हम डिस्कस करेंगे एक नंबर के क्वेश्चन पे। तो चलो बच्चों हम स्टार्ट करते हैं, लेट नहीं करते क्योंकि boardexam पास में आ रहा है। तो चलो चालू करते हैं एक नंबर के क्वेश्चन पे। तो एक नंबर के जैसे क्वेश्चन है तो आपको पता ही है कैसे आता है क्वेश्चन, और कुछ क्वेश्चन ऐसे है जो रिपीट होता रहता है। रिपीट कैसे होता रहता है सर? वो जो क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में आया है वो दो हज़ार बाईस में भी आया था, दो हज़ार बाईस में आया था, दो हज़ार उन्नीस में आया था, दो हज़ार अठारह में आया था, क्यों ना उसका रिवाइज कर लेते हैं। तो उसी क्वेश्चन को रिवाइज कर लेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बता देंगे कि इससे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी आने वाला है। तो चलो शुरुआत करते हैं सर। तो हम देखते हैं कि जैसे जो एमसीक्यू आता है आपका, वो सही विकल्प चुनकर लिखिए करके जैसे ही आपका क्वेश्चन आया तो आप बोल सकते हैं सर कि इसमें से आपको चूज करना है, है ना, चूज करना है तो ये तो बड़ा ईजी होता होगा, इजी होता है। लेकिन एक चीज अच्छी बात है कि बहुत सारा क्वेश्चन जो है रिपीटेड रहता है और साथ ही साथ आपका उसी को क्वेश्चन को आगे बढ़ा के जैसे बाईस में जो क्वेश्चन आया है उसको चौबीस में भी पूछ देते हैं, तेईस में भी पूछ देते हैं। तो उसी कड़ी की शुरुआत करेंगे। तो हम देखते हैं पहले कि कैसे क्वेश्चन आया है। देखो, निम्नलिखित में से प्रबल अम्ल नहीं है, प्रबल स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड कौन नहीं है उसको आपको जानना है। ये क्वेश्चन दो तीन बार कैसे पूछा जा सकता है। इनमें से प्रबल अम्ल नहीं है ऐसा भी पूछा जा सकता है। खाली स्थान में भी इसको पूछ सकते हैं, फिल इन the blanks में। कैसे कि डैश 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 किए, उसके बाद बोलेंगे प्रबल अम्ल कौन है, ऑप्शन भी दे सकते हैं H C L, H N O three, C H three C O H, H two S O four, किसी भी प्रकार से इसको घुमाकर भी दिया जा सकता है। अब ये बोल दिया निम्नलिखित में से प्रबल अम्ल नहीं है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है आपको तो पता है, जो H plus, H plus के बारे में मैंने इस चैप्टर, इसका चैप्टर में भी अच्छे से डिस्कशन किया था, जो कि आपको ऐप में मिलेगा बच्चों। तो हम क्या जानते हैं सर प्रबल अम्ल कौन नहीं है, अब आपको तो पता ही है H C L, H C L क्या होता है, जो आपका एच सी एल है वो स्ट्रॉन्ग एसिड होता है बच्चों, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। और नाइट्रिक एसिड दिख रहा है, नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, ये भी एक क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। अब बच्चा ये C H three C O H, अब और बात करता हूं मैं किसका, H two S O four का। H two S O four क्या है, वो इसे तो आप सल्फ्यूरिक अम्ल बोलते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल। और सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में तो आपको पता है, इसका यूज जो है बहुत ज्यादा होता है और इसको हम बोला जाता है प्रबल अम्ल बोला जाता है। तो बच्चा कौन, आपका C H three C O O H, जिसे बोलते हैं क्या, एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड क्या है, वीक एसिड है, वीक मतलब दुर्बल अम्ल है। तो इसका आंसर क्या हुआ बच्चों, सी। क्लियर हुआ। इसी प्रश्न को और घुमाकर भी पूछा जा सकता है, इसी को सही जोड़ी भी, सही जोड़ी मिलाओ करके भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अब और क्या है, हाँ इसको आपको पूछा गया था, देखो छत्तीसगढ़ बोर्ड ने दो हज़ार अठारह में सेट ए में इसको पूछा गया था, है ना। ये रिपीट भी हो सकता है और कुछ अलग तरीके से भी इसको पूछा जा सकता है। खैर इस पर और आगे बढ़ते हैं, फिर और समझ में आएगा आपको। अब देखिए क्या बोलता है, अम्लीय विलयन का पी एच मान होता है। अब देखिए पी एच स्केल का क्वेश्चन आया है, आपको पी एच स्केल का एक चीज मान के रखिए, आप जान के रखिए और सब चीज आप ये समझ जाइए कि पी एच वैल्यू का क्या होता है टेबल। तो बच्चों पी एच वैल्यू का टेबल को आपको एक बार बस याद रखना है, उसके बाद आप पूरा समझा सकते हैं कि पी एच इधर से इधर जाता है, सात से ज्यादा होता है तो मैं बात करता हूं क्षार का, सात से कम होता है तो मैं बात करता हूं अम्ल का, और जो फिक्स सात होता है उसको उसको बोलते हैं उदासीन विलयन। तो वही वही उसी से क्वेश्चन बढ़ रहा है। क्या पूछ रहा है, अम्लीय विलयन का पी एच मान होता है सात, सात से कम, सात से अधिक, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, तो फालतू का दिया हुआ है। इस ये बोल रहा है कि ये तीनों ऑप्शन में ही कोई आंसर है। कभी कभी इनमें से कोई नहीं भी ऑप्शन हो जाता है, लेकिन उतना हाई लेवल में नहीं पूछेगा, इनमें से कोई नहीं ही आंसर हो ऐसा नहीं पूछेगा। तो आपको पता है अम्लीय विलयन क्या होता है, सात से कम, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अब ये जो है बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी। तो क्या आएगा बच्चों इसमें, इसका आंसर है सेकंड का बी। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे हम देखेंगे दंत क्षय का कारण है लार का पी एच। अब ये लार का जो पी एच वैल्यू, देखो पी एच वैल्यू से बहुत क्वेश्चन आता है ना, तो पी एच जो है लार का वो कितना होता है जिसके कारण से दांत जो है क्षय होने लगता है। एक लिमिट रहता है दांत का, सॉरी लार का पी एच का, उससे अगर कम हो जाए, उसका पी एच वैल्यू जब कम हो जाएगा तो उसमें क्या हो जाए, आपको जो टीथ है वो जो दांत है वो क्षय होने लगता है। तो उसका वो क्या है, उसका आंसर है क्या सर, साढ़े पांच से कम हो जाना, जिसको चैप्टर में अच्छे से दिया हुआ है, आपको पढ़े भी होंगे इसके बारे में, अगर नहीं भी पढ़े होंगे तो आपको याद रखना है बच्चों, क्या साढ़े पांच से कम हो जैसे ही होता है पी एच वैल्यू तो दांत जो है क्षय होने लगता है, दांत जो है टूटने लगता है। ठीक है, अब हाँ ये कब पूछा गया था, दो हजार अठारह में भी पूछा गया था, और साथ में आपका अभी के देखो बाईस में भी इसको पूछा गया था, तो भूलना नहीं है, रिपीट भी होता है, तो क्लियर कर लीजिए। लार का पी एच का वैल्यू जो है अगर कम होने लग जाए किससे, साढ़े पांच से, तो क्या होने लगता है, दांत छह होने लगता है। और किस लवण की प्रकृति अम्लीय होती है, हाँ ये मजेदार क्वेश्चन है। कैसे कि जो लवण है, लवण जो साल्ट बनता है उसको कैसे वो अम्लीय होता है, ये क्वेश्चन आया, घुमा देगा बच्चों, लेकिन आपको याद रखना है कैसे बनता है करके। ये भी दो हज़ार अठारह पूछा गया था और दो हज़ार बाईस में भी पूछा गया था, रिपीट हुआ है। ये भी चांस है रिपीट होने का, या फिर आज नहीं आएगा तो ये आने वाले दिन में भी, आने वाले नेक्स्ट सेशन में भी पूछा जा सकता है, लेकिन आपको याद रखना है। तो क्या बोलता है कि किस अम्ल की प्रवृत्ति जो, सॉरी किस लवण की प्रवृत्ति जो है, प्रकृति जो है अम्लीय होती है। तो देखो N A C L दिख रहा है, N A two S O four sodium sulphate, ammonium chloride, ये सोडियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और जो आपका पोटेशियम नाइट्रेट। अब देखो दिमाग लगाओ, अब ऑप्शन देखो आप डार्क देख कर समझ गए कि यही आंसर है, तो देखो दिमाग लगाना है कि ये क्यों आंसर है। चलो देखो सोडियम क्लोराइड N A C L, तो आपको क्या पता है सोडियम क्लोराइड जो है इजिली बना देता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, है ना। ये टूटेगा अगर तो ये टूटता किसमें है, Na plus और Cl minus में टूटता है, और ये जो है जब भी O H से रिएक्ट करता है फिर N O H बना देता है, तो इजिली बना देता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जो कि ये क्या है, क्षार है। तो इसका रोल जो है खत्म हुआ, क्यों? क्योंकि यह अम्लीय विलयन नहीं बना रहा है, ये तो क्षारीय विलयन बना रहा है। वैसे सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट में देखो जो आपको Na दिख रहा है बच्चों, ये भी बना देता है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड। लेकिन जब मैं बात करूं अमोनियम क्लोराइड की, तो अमोनियम क्लोराइड जो है, है ना, ये जो है आपका बनाने वाला है क्या, N H four, N H four, इसको मैं बाट अगर बांटूं तो ये N H four O H बना देता है और साथ में H C L बनाता है, है ना। या फिर ये भी बोल सकता हूं कि ये जो N H four O H और H C L मिलकर ही अमोनियम क्लोराइड बनाता है, बोल सकता हूं, ठीक है। अब ये ऐसा बन रहा है, और चलो इसमें बात करता हूं तो ये भी क्या बना सकता है, ये K C L बना सकता है, और और जैसे मैं यूज करूंगा कुछ भी तो ये N O three के साथ H N O three या फिर कुछ भी कंपाउंड बना सकता है, या फिर नाइट्रिक एसिड और K C L बना सकता है। तो एक चीज देखिए कि जो अमोनियम क्लोराइड है, अमोनियम क्लोराइड जो है किससे बना हुआ है, अमोनिया हाइड्रोक्साइड और H C L। Ammonia hydroxide जो कि स्ट्रॉन्ग क्षार है, मतलब स्ट्रॉन्ग बेस है, और H C L जो कि क्या है, जो कि आपका प्रबल अम्ल है। अब ये प्रबल अम्ल है और ये प्रबल क्षार है, तो ये प्रबल अम्ल प्रबल क्षार जब भी मिल रहा है तो बना रहा है क्या, अमोनियम क्लोराइड। तो ये चीज समझ में आ गया सर कि ये जो बढ़ रहा है H C L वो तो प्रबल अम्ल है, तो इसकी प्रवृत्ति क्या हो सकती है, प्रवृत्ति जो H C L बना देता है या फिर इससे बनकर बना, ये जो है H C L से मिलकर ही बना है अमोनियम क्लोराइड। इससे ये समझ में आया सर कि इसकी प्रवृत्ति जो है अम्लीय होती है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, अमोनियम क्लोराइड। क्लियर हुआ? समझना है कि ये कैसे बना है और कैसे आया है, और ये रिपीट भी हो सकता है क्वेश्चन और इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है। इसको आपको ये एम सी क्यू में दिख रहा है, यही क्वेश्चन जो है उसी संबंध में दे दिया, तो आपको भी बनाना पड़ेगा ना भाई, तो समझना जरूरी है। तो समझ गए होंगे, आगे बढ़े।
अब हम देखते हैं कि क्षारीय विलयन का पी एच का मान क्या होता है। मैं बताया जैसे कि पी एच का टेबल लो, क्षार का क्या होगा, सात से बढ़ गए तो क्षार होगा, तो जाहिर सी बात इसका आंसर क्या हो जाएगा, सात से अधिक हो जाएगा सर। फिर उदासीन विलयन का पी एच मान होता है सात हो जाएगा, ये भी क्लियर हुआ। फिर निम्न में से रासायनिक सूचक है, हाँ रासायनिक सूचक, सूचक से भी क्वेश्चन आती है। अब देखते हैं कि सूचक का क्वेश्चन आया है बच्चों, क्या सूचक का क्वेश्चन आया है कि रासायनिक सूचक कौन है। तो भाई हमें पता है क्या होती है, प्राकृतिक सूचक होती है, रासायनिक सूचक होती है। तो अब इसमें इसके अंतर्गत में देखा कि रासायनिक सूचक क्या होती है, भाई मेथिल ऑरेंज है, प्याज है, लौंग का तेल है और लिटमस है। अब प्याज जो है अब सुगंध से पता चलता है, ये जो सुगंध से बताता है अम्ल और क्षार है करके, लौंग का तेल भी उसी के अंतर्गत आता है। अब बचा क्या, लिटमस और मेथिल ऑरेंज। सर ये तो डार्क दिख रहा है तो यही आंसर होगा, लेकिन आंसर क्यों है भाई, हमने बताया था आपको रासायनिक सूचक के अंतर्गत मेथिल ऑरेंज के बारे में बात करता हूं, और लिटमस जो है एक पौधा होता है, तो लिटमस पौधा होता है मतलब पौधा जो है प्राकृतिक सोर्स है, तो प्राकृतिक सूचक के अंतर्गत लिटमस आएगा ही नहीं, मतलब ये जो है आपका ये जो है आंसर नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा क्या, मेथिल ऑरेंज, जो कि क्या है, रासायनिक सूचक है। क्लियर हुआ बच्चों। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उस पर चलते हैं। फिर अब जैसे एग्जांपल भी दे देंगे, अच्छा इसका पूछा गया था दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था और उन्नीस में भी, देखो रिपीट भी होता है क्वेश्चन, है ना। फिर अब देखते हैं आगे बढ़ते हैं। अब कुछ क्वेश्चन ऐसा है जो भी आ सकता है, या फिर ये भी बोल सकता हूं इसी से रिलेटेड क्वेश्चन बढ़ाया जा सकता है, इसी को रिपीट भी किया जा सकता है। इसी से सकीना बोला, कल बोल दिया रामू के पेट में बोल दिया, कौन बोला श्यामू के पेट में बोल दिया, तो आज बोल रहा है सकी, सकीना के पेट में। सकीना के पेट में अम्लता के कारण जलन होने लगी, उसे क्या की आवश्यकता होगी। अब जैसे कि हमने चैप्टर में डिस्कस किया था या फिर आपने पढ़ भी रखा होगा बच्चों, क्या पता चला कि उसके पेट में अम्लता बढ़ रही है। अगर उसके पेट में अम्लता बढ़ती है तो हमने पढ़ रखा है सर कि जिसकी पेट में एसिडिटी बढ़ती है हम देते हैं इनो, है ना, हम देते हैं क्षार, हम देते हैं बेस, लेकिन वो भी कैसा होना चाहिए, वो भी होना चाहिए क्या, दुर्बल क्षार होना चाहिए, क्या, दुर्बल क्षार। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब ये कैसे भी दे क्वेश्चन, आपको ये डिस्कस करना है, आपको ये बताना है कि क्या इसका जो इनो यूज कर रहे हो आप या फिर जो क्षार यूज कर रहे हो वो क्या है और किसके लिए इसका काम होता है। ठीक है, समझ में आया। और देखते हैं अब निम्नलिखित ऑक्साइड में से किसका जलीय विलयन अम्लीय होगा। चलो बताओ बच्चों, अब ऐसा पूछ दिया कोई तो आप क्या बोलोगे, जलीय विलयन अम्लीय होगा। तो आपको तो पता होना चाहिए कि जैसे calcium oxide, N A two O, S O two और एच टू ओ। <clears throat> जलीय विलयन अम्लीय होगा तो जलीय विलयन अम्लीय होगा मतलब ये समझ में आया कि आपको एच टू ओ के साथ रिएक्शन कराना है। एच टू ओ मतलब जल के साथ। अगर ये एच टू ओ के साथ जल के साथ रिएक्ट करेगा ये और ये, अब सर आप तो ठीक किए हो, डार्क किए हो, वही आंसर होगा। अब अब मैं तो ये भी जानबूझकर ये बोल सकता हूं कि यही है आंसर करके, क्या पता ये भी ना हो। चलो देखते हैं भाई।
अब ये समझ में आया कि कैल्शियम ऑक्साइड जो है एच टू ओ के साथ जब भी रिएक्ट करता है, आपको पता है चैप्टर में भी डिस्कस किए थे हमने हमने डिस्कस किया था, तो ये बनाया था कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाया था, C A O H two twice बनाया था। अब ये क्या जलीय विलयन जो है अम्लीय है, हाइड्रोक्साइड बोलते ही आपको पता चल रहा है ये तो क्षार है भाई, अगर ये क्षार है तो ये इसका आंसर खत्म नहीं है। लेकिन N A two O दिख रहा है, लेकिन Na जैसे दिखता आपको तुरंत पता चल जाता है कि ये तो बनाता है क्षार। कैसे? N A O H sir, sodium hydroxide, तो ये भी ऑप्शन खत्म होता हुआ। अब मैं इसके बात करता हूं, जल जल से मिलकर एच टू ओ वो भी बनाता है, अलग से कंपाउंड बना लेगा, लेकिन क्या नहीं बनाएगा, अम्ल नहीं बनाएगा। फिर अब बचता ये, तो सर ये आप जो ठीक है क्या वही है, तो ये जो है एच टू ये भी बना लेता है क्या बच्चों, S O three, sulphurous acid की ओर जाता है और धीरे धीरे करके ये H two S O four भी बनाने को तैयार हो जाता है। और H two S O four बोलते ही आपको पता चलता है ये क्या है बच्चों, जो कि अम्ल है। क्लियर हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा, सी। फिर अब देखते हैं निम्नलिखित ऑक्साइड में किसका जलीय विलयन क्षारीय होगा। अब देखो क्षार कौन होगा, अब आप जैसे दिमाग लगाए थे वैसे इसमें भी लगाओ, तो क्षारीय ये, ये देखो ये हाईलाइट होता हुआ है, पता ही है क्या बनाता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना देता है। ये ये देखो ये जो है एच टू ओ के साथ मिलकर ये बनाता है H two C O three बना लेता है, लेकिन ये क्या है, इसे कार्बोनिक अम्ल बोलते हो। एस ओ थ्री ये भी सल्फ्यूरिक वाला बनाता है, एन ए टू ओ ये भी क्या बनाता है, एन ए ओ एच बनाता है, लेकिन आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पे टिक करना है। क्लियर हुआ, समझ में आया बच्चों? अब आगे बढ़े, यहां तक समझ में आया होगा। अब चलते हैं हम रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए करके जो क्वेश्चन आता है उस पर चलते हैं, वो कैसे आता है और कैसे डील करना है उस पर चर्चा करते हैं बच्चों। अब आपको तो ये पता है कि हम जो है सर स्टार्ट किए थे यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत जो चैप्टर है उसमें, जिसमें हम एम सी क्यू खत्म कर दिए, कैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आती है, सही विकल्प आती है, उस पर चर्चा कर लिए। अब जो रिक्त स्थान की बात कर रहा हूं सर, ये कैसे आता होगा, तो भाई ये ऐसा आता है और उसी जो आपका जो क्या था, आपका जो एम सी क्यू था उसी को भी उठाकर इसमें डाल सकता है और क्वेश्चन को आगे बढ़ा सकता है। आपको घबराना नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना है और वो क्वेश्चन कैसे आ रहा है उस पर चलना है बच्चों। और जो ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है और जो रिपीटेड क्वेश्चन है उस पर हम चर्चा करेंगे और कैसे आ सकता है उस पर भी हम चर्चा कर ही रहे हैं, तो आपको घबराना नहीं है, हम इस पर चर्चा करते हैं। आपको खत्म करना और कैसे करना पड़ना है वो भी आपको पूरी जानकारी मिल जाएगा बच्चों। तो देखो, खाली स्थान की प्रकृति अम्लीय, क्षारीय या उदासीन होती है। अब बताओ किसकी प्रवृत्ति जो है, प्रकृति जो है अम्लीय, क्षारीय और उदासीन होती है। आपको सोचना है क्या क्या होता है सर, हमें तो पता है सर, हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं है ना, हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसमें आप पता चलता है कि किसकी अम्लीय होती है, क्षारीय होती है और उदासीन होती है। तो आपको क्या पता है, इसके आंसर क्या हो जाएगा, लवण की। किसके बच्चों, लवण की। ठीक है। अब लार का पी एच खाली स्थान से कम होता है, इसका आंसर याद रख लो सात से कम ही होता है, और सात से कम तो होता है ठीक है, लेकिन साढ़े पांच से जैसे ही कम होता है उसका बाद दांत जो है क्षय होने लगता है, याद रखना है बच्चों, ठीक है, क्लियर। और खाली स्थान विलयन का पी एच मान सात से कम होता है, किसका पी एच मान सात से कम होता है, क्षार या अम्ल, बताओ आप ही लोग सोचो, बताने की जरूरत ही नहीं सर, अम्ल का ही तो सात से कम होता है, सात से ज्यादा होता है उसे क्षार बोलते हैं। क्लियर। बस ऐसा टाइप क्वेश्चन जो है आपके रिक्त स्थान में पूछा जा सकता है। और इसी को आगे बढ़ाकर भी जैसे ये पूछा है खाली स्थान विलयन का पी एच मान सात से कम होता है, खाली स्थान विलयन का विलयन का पी एच मान सात होता है, क्या लिखोगे? जल लिख दोगे। किसका जो है सात से ज्यादा होता है ये भी लिख सकते हो, किसका कम होता है ये भी पूछा जा सकता है। प्रबल अम्ल जो है इसका उपयोग किसमें होता है, ऐसा किसी भी प्रकार से भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो कि आपको इसी से रिलेटेड और ये जो रिपीटेड है क्वेश्चन उससे ही आपको पता चलेगा बच्चों। और जो चैप्टर पढ़े हैं और जो हम चैप्टर डिस्कस कर रहे हैं, जो सीरीज चल रहा है, उससे काफी हद तक आपको क्लियर समझ में आ जाएगा बच्चों। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है इस पर हम चर्चा कर रहे हैं, जिसको आपको बारी बारी से देखते रहना है और चलते रहना है। अब चलते हैं हम उचित संबंध जोड़िए, सबको जोड़ा बना देते हैं, कैसे कौन किससे मिल रहा है देखते हैं। चलो इसी से क्वेश्चन और समझ में आ जाएगा कि सर कौन सा क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। अब बोल रहा है प्रबल अम्ल कौन सा है, देखो इधर प्रबल अम्ल कोई दिख रहा है क्या सर? देखते ही मुझे पता चल रहा है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड दिख रहा है, बस सिंपल। और प्रबल क्षार, जब भी मैं डिस्कस करता हूं प्रबल अम्ल प्रबल क्षार, मुझे पता ही चल जाता है कि क्या सर, कि जो आपका एच सी एल है, H two S O four है, नाइट्रिक एसिड है, ये सब किसकी श्रेणी में आता है? प्रबल क्षार के, प्रबल अम्ल के श्रेणी में आता है। और जो आपका एन ओ एच है, ओ एच वाला है, जितना भी कैटेगरी है जिसका मैं चर्चा किया था, है ना, वो सब क्या होता है? वो सब आपका आता है प्रबल क्षार के श्रेणी में। और कहाँ चर्चा किए थे सर? भाई हमारा जो ऐप है Abhipsa नाम के ऐप है, उसमें मैंने पूरा डिस्कशन कर रखा है। आपको पूरा जानकारी अगर आपको चाहिए तो हमारे ऐप में आइए और पूरा डिटेल्स आप पढ़िए बच्चों। फिलहाल हम इसमें चलते हैं जो कि <clears throat> आपका आने वाला क्वेश्चन से लेकर रिपीटेड जो क्वेश्चन है उस पर हम चर्चा ही कर रहे थे। अमोनिया क्या है सर? अमोनिया जो है, अमोनिया जो है लुईस क्षार है। क्या है? लुईस क्षार है, ये हो जाएगा क्लियर। घ्राण सूचक, अब बताओ ये क्या है? लौंग का तेल, लौंग का तेल में जो स्मेल आता है उससे आप सूचक है, ये भी इसका प्रकार है। और नींबू, नींबू में क्या होता है बच्चों? नींबू जो है सिट्रिक एसिड पाया जाता है, इसका भी जोड़ा बना सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार हम चल रहे थे और देखते हैं कैसे और आता है। हाँ, और ये पूछा जाए इस सन का भी ध्यान रखना बच्चों, ये सन में पूछा गया है, मतलब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। अब बोल दिया टमाटर में क्या पाया जाता है, उसका भी हम क्वेश्चन देख लेते हैं। टमाटर में क्या पाया जाता है बताओ तो, इधर देखोगे आपको पता ही चल जाएगा, टमाटर में ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है सर, इसका जोड़ा बना दो। लाल गुलाब, लाल गुलाब क्या होता है? ये भी एक सूचक है, इसको भी जोड़ा बना दो, ठीक है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, लाल गुलाब को मैं बताया था, चैप्टर में भी बताया था, और आपको याद ही रखना है कि ये भी सूचक का काम आता है। नींबू में सिट्रिक एसिड पाया जाता है और आपका जो टमाटर है उसमें ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है। उदासीन विलयन क्या होता है सर? पानी ही उदासीन विलयन होगा। सर आप सीधा आंसर बता रहे हो, भाई इतना सरल है ये, पानी उदासीन विलयन एच टू ओ, बताने की जरूरत ही नहीं है, है ना। <clears throat> और खाने का सोडा क्या बोलते हैं? खाने के सोडे को बोलते, बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट। और कपड़ा धोने का सोडा को सोडियम बाई कार्बोनेट। वो भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, देख लेते हैं। उसका क्वेश्चन बनता है कपड़ा धोने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट होगा, देखो सॉरी सोडियम कार्बोनेट। और इधर क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, जो कि किसे बोल, क्या बोलते हैं? खाने का सोडा। क्लियर। अब रासायनिक सूचक क्या है सर? रासायनिक सूचक जो है आपका आ जाएगा लिटमस, और प्राकृतिक सूचक हो जाएगा आपका, अरे रासायनिक सूचक में आ जाएगा आपका मेथिल और प्राकृतिक सूचक में आ जाएगा आपका लिटमस। क्लियर हुआ। और उदासीनीकरण की अभिक्रिया कहाँ होगी? उदासीनीकरण की अभिक्रिया होती है कहाँ? अम्ल और क्षार के रिएक्शन से। अब क्या बचा? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को यूज किसमें होता है? प्रति अम्ल के रूप में यूज होता है। क्लियर। तो इस प्रकार के आपके सभी क्वेश्चन जो है ऐसा एक नंबर क्वेश्चन में आता है बच्चों, जो कि आ रखा हुआ है, और इसी से एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो है और बढ़ सकता है। अब ये पूछ देगा कौन कैसे कि आपका जो पी एच वैल्यू है उससे रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है वो आपको पूछा जा सकता है, और आपको क्लियर रखना है कि लार का पी एच कितना होता है, ब्लड का पी एच कितना होता है, और किसका वैल्यू पी एच जो है ज्यादा होने से क्या होता है, अम्लीयता बढ़ती है, क्षारीयता बढ़ती है, क्या होती है, इस सब का डिटेल्स आपको याद रखना है बच्चों। और यही से ही क्वेश्चन आता है, और यही से आपका जो क्वेश्चन दो नंबर का आने वाला है, दो नंबर का मतलब एक एक करके दो नंबर जो आएगा वो आएगा बच्चों, और ये क्लियर हो जाएगा तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आपको दो नंबर जो पाने से कोई नहीं रोक सकता। एम सी क्यूज और आप उचित संबंध जोड़िए और फिल इन the blank से आपसे कोई भी छीन नहीं सकता आपका दो नंबर जो मिलने वाला है। और जो सूचक है, सूचक प्राकृतिक सूचक और आपका जो आने वाला क्या है रासायनिक सूचक, घ्राण सूचक, इससे जो क्वेश्चन आने वाला है वो भी आप इसको पढ़ने पर और इसको पढ़ने पर आप अच्छे से बता सकते हो बच्चों। और बाकी बताने की जरूरत नहीं है, प्रबल अम्ल प्रबल क्षार इसको आपको पढ़ना ही है, और जो कि पढ़ते आए हुए हो आप और इतने साल भर पढ़े होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा बच्चों। एम सी क्यू जो क्वेश्चन है मेनली इसी से आता है, इस चैप्टर से आपको इस पर अच्छे से जोड़ देना है बच्चों। तो और ये जो इस, आपका जो लिस्ट दिखाई दे रहा है आप इस, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये जो है आपको बताती है कि जैसे ब्लड का पी एच कितना होता है, सात से आठ के बीच में है, वाटर का कितना होता है, सात होता है, ये आप देख सकते हैं बच्चों। इसको आपको याद रखना जरूरी है, इससे आपका एक नंबर क्वेश्चन बन जाएगा। क्लियर है बच्चों? तो आज के लिए इतना ही करते हैं बच्चों। और जैसा कि हमने बात रखा था अपना कि मिशन दो हज़ार तेईस के अंतर्गत हम जो स्टार्ट किए हैं क्या आपका एग्जाम सीरीज, उस पर आप बिल्कुल अपडेट पा सकते हैं, हमारे हमसे जुड़ सकते हैं और हमारे जो ऐप है उसमें आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और दिए गए नंबर पे आप पूरा डिटेल्स ले सकते हैं बच्चों। तो आज के लिए इतना ही करते हैं बच्चों, मिलते हैं अब नए अप्रोच के साथ। धन्यवाद।